देखते हैं कैसे क्लासिफिकेशन होता है। क्लास है उसमें से एक क्लास है हमारी number of common character. Hello everyone, मैं राम बॉटनी की सीरीज में हम लोग चल रहे थे, दो टॉपिक हो चुके हैं और ये हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो आज हम बात करेंगे टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज के बारे में। देखो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज का मतलब होता है जब भी क्लासिफिकेशन हम करते हैं तो क्लासिफिकेशन करने के लिए लिविंग ऑर्गेनिज्म को उनको डिफरेंट क्लासेस में या किसी भी पर्टिकुलर कैटेगरी में उनको जो कैटेगराइज करना है, जैसे आप ये समझ सकते हो बहुत सारे लोग हैं लेकिन किसी की रैंक लोअर है, किसी की रैंक उससे टॉप है, किसी की रैंक उससे भी टॉप है, किसी की रैंक उससे भी टॉप है। आपने पुलिस डिपार्टमेंट में, ऐसे मिलिट्री डिपार्टमेंट में, ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट में आपने ये चीज़ें ऑब्जर्व की होंगी, ठीक है ना। तो उसी की तरह लिविंग ऑर्गेनिज्म को भी क्लासिफिकेशन करने के लिए एक रैंक या एक हायरार्की जो होती है, उस रैंक या हायरार्की को जिस भी सीरीज में देखते हैं वो हर एक लेवल पे एक कैटेगरी प्रेजेंट होती है और उस एक कैटेगरी को हम टैक्सॉन कहते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी, इसमें कोई भी एक टैक्सोनॉमिक कैटेगरी जो होती है उसको हम टैक्सॉन कहते हैं, टैक्सॉन, है ना। ऐसा आप समझ सकते हो कि शुरू से लेके बॉटम से लेके टॉप तक की जितनी भी रैंक्स होती हैं उन सारी की सारी रैंक्स को हम कैटेगरीज कहते हैं, है ना। ऑल कैटेगरीज, जैसे कि मैं बोलूं वन कैटेगरी, एक कैटेगरी को हम, एक कैटेगरी ऑर्गेनिजम्स को जब भी कैटेगराइज करते हैं तो उसकी अगर एक कैटेगरी को हम देखते हैं, any one category, any one category, कोई भी एक कैटेगरी अगर होती है, एनी वन कैटेगरी अगर होती है उसको हम टैक्सॉन कहते हैं, टैक्सॉन। लेकिन सारी कैटेगरीज को हम क्या कहते हैं, ऑल कैटेगरीज। अगर हम ऑल कैटेगरीज की बात करें, सारे के सारे कैटेगरीज, तो उसको टैक्सा बोलते हैं, टैक्सा, उसको हम टैक्सा बोलते हैं। तो ये कह सकते हो कि टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज, मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देता हूं टैक्सा, और अगर मैंने लिखा टैक्सोनॉमिक कैटेगरी तो उसको रैंक या टैक्सॉन, उसको हम एक टैक्सॉन कहते हैं। यहीं से सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ये टैक्सॉन, टैक्सा और रैंक ये सब आपको आना चाहिए। इसको क्या कहते हैं, all categories together constitute a hierarchy. Hierarchy तो आप समझते हो कि लेवल में जैसे जैसे हम टॉप से बॉटम या बॉटम से टॉप की तरफ जाते हैं हमको एक सीरीज मिलती है, सीक्वेंस की एक लेवल्स की एक सीक्वेंस या सीरीज मिलती है, उसको हम हायरार्की बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा जो कांस्टेबल होता है, कांस्टेबल जो होता है लोअर लेवल ऑफ पुलिस की हायरार्की में होता है, उसके बाद में सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, इस तरीके से टॉप इंस्पेक्टर होते चले जाते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कि एक हायरार्की जो होती है वो किसी भी स्पीसीज में है। क्लासिफिकेशन जब भी किसी स्पीसीज में करेंगे तो हायरार्की है, उसके रैंक्स की हायरार्की है। हमारा एनिमल जो रैंक है हम उसमें अकेले नहीं है, लेकिन सेपियंस जो है उसमें हम ह्यूमन अकेले ही हैं। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि हम किस कैटेगरी में बिलोंग करेंगे, वो एक हायरार्की होगा, किस लेवल पे होगा। Each category represent a unit of classification, सारी की सारी कैटेगरीज अपने आप में एक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है।
उसे आप यूनिट मान सकते हो। A group of organism occupying a particular category is called taxon. जैसे मैंने अभी इसमें थोड़ी देर पहले आपको टेक्सॉन को बताया है कि किसी भी लेवल की any category, any category of any rank, किसी भी रैंक की कोई भी अगर कैटेगरी होती है तो any rank, any category of any rank क्या कहलाएगी, टेक्सॉन कहलाएगी। And all these taxon are plural, are, are, are plural to call taxa. अगर हम इन सारे के सारे टेक्सॉन को प्लूरल कहना चाहते हैं तो टेक्सॉन कहेंगे, टैक्सो कहेंगे। जैसे यहाँ पे आपने देखा कि असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर टेक्सोनॉमी का क्या होता है, टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज का असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है। तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये असेंडिंग ऑर्डर है। अब आप ये बताओ असेंडिंग ऑर्डर का मतलब हो गया ये जो ऊपर को आपका ऑर्डर दिखने में आ रहा है ना, इस तरीके से जो भी ये ऑर्डर जा रहा है ये कौन सा है, असेंडिंग ऑर्डर है। ये कौन सा ऑर्डर है, असेंडिंग ऑर्डर है। अब आप देखो कि किंगडम, उसको हम डिवीजन या फाइलम में क्लासीफाई करते हैं और फिर उसको क्लासेस में, देन ऑर्डर्स में, फैमिलीज में, जीनस में और स्पीसीज में। या आप यूं कह सकते हो कि एक स्पीसीज ग्रुप में एक ही टाइप के ऑर्गेनिजम्स को रखा जाता है और डिफरेंट रिलेटेड स्पीसीज को किसी पर्टिकुलर जीनस में रखा जाता है। कई सारे जीनस को एक फैमिली में रखा जाता है और कई सारे फैमिलीज को एक ऑर्डर में, कई सारे ऑर्डर को एक क्लास में, कई सारे क्लासेस को एक डिवीजन में या फाइलम में रखा जाता है। देखो फाइलम जो रैंक है वो एनिमल के केस में यूज होती है। अगर हम देखें तो ये एनिमल के इन केस एनिमल, एनिमल के केस में इसको हम यूज करते हैं, तो इसको हम जो है एनिमल के केस में यूज करते हैं। फाइलम जो है यहाँ पे वो एनिमल के लिए यूज होता है, फॉर एनिमेलिया किंगडम, और बाकी सब में डिवीजन होता है। और बहुत सारे रिलेटेड डिविजन्स को हम लोग किसमें क्लासीफाई करते हैं, किंगडम में, किंगडम में क्लासीफाई कर देते हैं। तो आप देखते हैं एक एक ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करके हम अभी देखते हैं कैसे क्लासिफिकेशन होता है। जैसे इसमें देखो आप एक देखो कि किंगडम एनिमिलिया है, किंगडम एनिमिलिया में बहुत सारे क्या है, फाइलम है, कितने, बहुत सारे फाइलम है। उनमें से एक फाइलम है कॉर्डेटा, कॉर्डेटा फाइलम है, और कॉर्डेटा फाइलम में बहुत सारे क्लास हैं। उसमें से एक क्लास है मैमेलिया। मैमेलिया क्लास में कई सारे ऑर्डर हैं जैसे कार्निवोरा, वैसे एक ऑर्डर है प्राइमेटा, और प्राइमेटा में बहुत सारी है फैमिलीज, उसमें से एक फैमिली है होमिनिडी। होमिनिडी फैमिली जो होती है वो ह्यूमन की फैमिली है, आप कह सकते हो कि जिसमें एप, लंगूर है ना, मंकी, ये सब जो होते हैं होमिनिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं, होमिनिडी फैमिली से रिलेट करते हैं। तो वहीं पे यहाँ पे होमो जो है हमारा ये जीनस है, और उस जीनस में कई सारे स्पीसीज थे, उनमें से एक स्पीसीज जैसे Homo neanderthalensis, Homo Cro-Magnon, Homo Habilis, Homo Peking, Homo Java, ऐसे बहुत सारे थे। उसमें से होमो सेपियंस, जिसमें से सिर्फ होमो सेपियंस आज की डेट में है, जिसे हम ह्यूमन कहते हैं, हम अपने आप को होमो सेपियंस कहते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया कि किसी का भी क्लासिफिकेशन अगर करना है तो आपको उन सारी कैटेगरीज को लेके जाना पड़ेगा। भाई यहाँ पे सारी कैटेगरीज को लेके जाना पड़ेगा। हम एनिमल हैं, हाँ एनिमल हैं। हम क्या कॉर्डेट हैं? हाँ हम कॉर्डेट हैं। क्या हम मैमल्स हैं? यस वी आर मैमल्स। क्या हम प्राइमेट्स हैं? यस हम प्राइमेट्स हैं। क्या होमिनिडी फैमिली से हैं? हाँ हम होमिनिड्स हैं। इसका मतलब ये सारी की सारी कैटेगरीज ही डिफाइन कर रही हैं एक किसी ह्यूमन को। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक ह्यूमन जो है वो अपने कई सारे कैटेगरीज के थ्रू डिस्क्राइब किया जाता है। अब हमारे सामने यहाँ पे है कि अगर मैं किसी किंगडम को किसी पार्टिकुलर डिवीजन में और फिर उसको किसी क्लास में, ऑर्डर को, फिर फैमिली, फिर जीनस और फिर स्पीसीज, अगर मैं इन सेवन कैटेगरीज में क्लासिफाई करना चाहता हूं तो अब आप देखना और फिर एज्यूम करना कि कैसे क्लासिफिकेशन किया जाता है। जैसे मैं यहाँ पे अगर आपको ये बताऊं कि एक हमारा किंगडम है और उस किंगडम का नाम है एनिमेलिया, तो आप ये कहोगे पहले तो डिवीजन को काट के यहाँ पे फाइलम करो, ठीक है भाई हम इसे फाइलम कर देते हैं, तो यहाँ पे फाइलम यूज किया जाएगा। तो ये एनिमेलिया किंगडम है, उसमें कई सारे फाइलम है, कई सारे फाइलम है, उनमें से हम एक कोई फाइलम ले लेते हैं। आप कहोगे सर आप कॉर्डेटा फाइलम ले लो, तो हमने यहाँ पे कॉर्डेटा फाइलम ले लिया, कॉर्डेटा। अब देखो ये कॉर्डेटा फाइलम है, इसमें कई सारे क्लासेस हैं, इसमें कई सारे क्लासेस हैं, हमें कोई एक क्लास लेनी है इसमें से, तो इसमें से कोई एक क्लास ले लो आप, बताओ, चलो कोई सा भी क्लास आप एज्यूम करो। जैसे मान लेते हैं क्लास मैमेलिया, क्लास मैमेलिया, या आप एनिमेलिया किंगडम में यहाँ पे फाइलम कोई और भी ले सकते थे, जैसे हमने आर्थ्रोपोडा फाइलम ले लिया, आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा। जैसे यहाँ पे हमने मैमेलिया क्लास ले लिया। अब मैमेलिया क्लास में बहुत सारे ऑर्डर्स हैं, उनमें से कोई एक ऑर्डर हम लोग ले लेते हैं। जैसे इसमें एक ऑर्डर आता है कार्निवोरा, कार्निवोरा, और एक ऑर्डर आता है प्राइमेटा। वैसे कई सारे हैं इसमें ऑर्डर, लेकिन हमने इसमें एक कॉर्डेटा ले लिया, एक प्राइमेटा ले लिया। अब यहां से वापस ये समझने की जरूरत है कि आर्थ्रोपोडा जो फाइलम है, फाइलम जो आर्थ्रोपोडा है, उस आर्थ्रोपोडा फाइलम में कई सारे क्लासेस होंगे। जिस तरीके से कॉर्डेटा फाइलम में कई सारे क्लासेस हैं, उसमें से एक हमने मेमेलिया ले लिया, मेमेलिया में कई सारे ऑर्डर है, उसमें से हमने एक कार्निवोरा ले लिया, एक प्राइमेटा ले लिया। अब जब आप कार्निवोरा को कई सारे फैमिलीज में बांटना चाहोगे तो उसमें से एक फैमिली हमारी आ जाएगी, कौन सी? से एक फैमिली का नाम है कैनिडी, कैनिडी, और दूसरी फैमिली का नाम है फेलिडी। अब देखो ये जो कैनिडी और फेलिडी फैमिली है, अब अगर हम इसे एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो कैनिडी फैमिली में कई सारे जीनस हैं, उसमें से एक जीनस आता है कैनिस, और जो कैनिस जीनस है उसमें से कई सारे स्पीसीज बनते हैं, उसमें से एक स्पीसीज है उसका भी नाम कैनिस ही है। तो जो कैनिस कैनिस है, ये जिसका नाम है उस एनिमल का नाम है डॉग। तो अगर आप डॉग को क्लासीफाई करना चाहते हो तो आप उसे Animalia, Chordata, Mammalia, Carnivora, Canidae, Canis, Canis, dog कह सकते हो। वैसे ही अब देखो यहाँ पे फेलिडी, अब फेलिडी फैमिली में कई सारे आपके क्या जाएंगे जीनस, उसमें से एक जीनस का नाम है फेलिस, और फेलिस जीनस में भी कई सारे स्पीसीज हैं, उसमें से भी एक है फेलिस, और ये जंगली कैट है। फेलिस फेलिस एक कैट है जो जंगल में रहती है। ऐसे ही अगर हम घर की कैट की बात करेंगे तो डोमेस्टिकस, डोमेस्टिकस, तो फेलिस डोमेस्टिकस, तो ये दोनों कैट ही हैं। तो ध्यान रखना फेलिस फेलिस मतलब कैट, मैं यहाँ पे कैट लिख देता हूँ, यहाँ पे भी मैं कैट ही लिख देता हूँ क्योंकि ये भी एक कैट ही है, फेलिस डोमेस्टिकस। तो अब आपको समझ में आ गया कि अगर आप किसी कैट को क्लासिफाई करना चाहते हो तो उसे आपको Animalia, Chordata, Mammalia, Carnivora, Felidae, Felis, Felis कहना पड़ेगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म को इस पे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, जैसे फेलिस या कैट, कैट किस फैमिली में है, तो आप बताओगे कैट जो होती है फेलिडी फैमिली में है, है ना। अब देखो जो फेलिडी फैमिली है उसमें एक जीनस है फेलिस, और बड़े मजे की बात है आप लोग रिलेट भी कर पाना, आपने कभी देख के ये नहीं सोचा कि जो टाइगर है वो बिल्कुल बिल्ली का बड़ा भाई लगता है। आप उस चीज को ध्यान से समझो। तो यहाँ पे पैंथेरा एक ऑर्डर है, पैंथेरा एक जीनस है पैंथेरा। तो अगर यहाँ पे आप देखोगे बच्चों कि फेलिडी फैमिली में कई सारे जीनस है, उसमें से एक ऑर्डर है पैंथेरा। अब ये जो पैंथेरा ऑर्डर है इसमें कई सारे स्पीसीज आ जाते हैं, देर आर मैनी स्पीसीज। उनमें से कुछ स्पीसीज का नाम यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जैसे लियो, टाइग्रिस, पार्डस। तो जो यहाँ पे हमारी, जो भी यहाँ पे हमारी लियो है उसको हम लायन कहते हैं, क्या कहते हैं, लायन। टाइग्रिस को हम टाइगर कह रहे होते हैं, टाइगर। और फिर पार्डस को हम लोग कह देते हैं लेओपार्ड, लेपर्ड। तो इस तरीके से अगर लायन का क्लासिफिकेशन करना हो तो आप क्या करोगे, Animalia, Chordata, Mammalia, Carnivora, Felidae, Panthera leo, Panthera leo या पैंथेरा टाइग्रिस तो टाइगर, पैंथेरा पार्डस तो लेपर्ड। इस तरीके से क्लासिफिकेशन किया जाता है।
और इस पे सारे के सारे हमारे एग्जाम्पल्स कवर हो जाएंगे जितने भी एनसीईआरटी में दिए गए हैं। अब अगर मैं कहता हूं कि भाई एनिमलिया किंगडम में कॉर्डेटा फाइलम का मैमेलिया क्लास का जो दूसरा ऑर्डर है प्राइमेटा, आप उसमें क्या पाते हो? तो प्राइमेटा ऑर्डर में भी कई सारे फैमिलीज हैं। देखो आप फैमिली के लेवल पे आप देखो तो कई सारे फैमिलीज हैं, उनमें से एक फैमिली है होमिनिडी। और जो ये होमिनिडी फैमिली है, इस फैमिली में कई सारे जीनस थे एक टाइम तक, और उसमें से अब हमारे सामने एक जीनस है होमो, और उसमें कई सारे स्पीसीज हुआ करते थे, लेकिन आज की डेट में सिर्फ सेपियंस बचा हुआ है। तो होमो सेपियंस, और ये किसका क्लासिफिकेशन है? ह्यूमन का, हम लोगों का, नेचर के दुश्मन का। आप ऐसा भी समझ सकते हो कि जो ह्यूमन है वो होमो सेपियंस है, होमिनिडी फैमिली का है, प्राइमेटा ऑर्डर का है। तो अगर आप ह्यूमन को या हम खुद को एक्सप्लेन करना चाहते हैं, क्लासीफाई करना चाहते हैं, तो कहेंगे Animalia, Chordata, Mammalia, Primata, Hominidae, Homo sapiens. आया समझ में? अभी इसके मैं कुछ आपको ड्रिल्स भी कराऊंगा ताकि इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर होते चले जाएं। अब देखो आर्थ्रोपोडा एक फाइलम है, आपने पढ़ा होगा एनिमिलिया किंगडम का जो आपका, तो हमारे इलेवेंथ क्लास का जो फोर्थ चैप्टर उसमें आपने डिटेल में पढ़ा होगा एनिमिलिया किंगडम। तो यहाँ पे क्या करना है, आर्थ्रोपोडा को देखो, अगर आर्थ्रोपोडा को हम किसी भी क्लास में कैटेगराइज करना चाहते हैं तो कई सारे क्लास हैं, उसमें से एक क्लास है हमारी कौन सी, एक क्लास है इंसेक्टा, याद रहेगा इंसेक्टा। आर्थ्रोपोडा में क्रस्टेशियन क्लास है, एक इंसेक्टा क्लास है। तो आप देखो जो इंसेक्टा क्लास है, उस इंसेक्टा क्लास में आप किसी क्लास को किस में क्लासीफाई करते हैं आप बताओ, तो किसी क्लास को बहुत सारे ऑर्डर्स में क्लासीफाई करते हैं। आप यही तो ऑर्डर फॉलो कर रहे हो, यही तो सीक्वेंस आपको क्लासिफिकेशन का, कैटेगरीज के क्लासिफिकेशन का यही तो ऑर्डर फॉलो कर रहे हैं हम लोग। तो देखो इसमें, इसमें अगर हम इंसेक्टा की बात करेंगे तो उसमें कई सारे आएंगे हमारे ऑर्डर्स, उसमें से एक ऑर्डर है डिप्टेरा। क्या नाम है इस ऑर्डर का? डिप्टेरा। और जो डिप्टेरा ऑर्डर है भाई, इस डिप्टेरा ऑर्डर में अपने कई सारे फैमिलीज हैं, उसमें से कोई एक फैमिली हम ले लेते हैं, उसमें से एक फैमिली का नाम है मस्किडी। मस्किडी। अब जो ये मस्किडी फैमिली है, इसमें अपने क्या होंगे आप ही बताओ, तो इसमें बहुत सारे अपने जीनस होंगे, उसमें से एक जीनस का नाम है मस्का, एक जीनस का नाम है मस्का। अब जो ये मस्का जीनस है, इस जीनस में कई सारे स्पीसीज हैं, उसमें एक जीनस स्पीसीज का नाम है डोमेस्टिका, डोमेस्टिका। और जो ये मस्का डोमेस्टिका है, इसी को हम बोलते हैं हाउस फ्लाई, इसको हम कहते हैं हाउस फ्लाई। तो ये हमारी हाउस फ्लाई है जो घर में मक्खी रहती है, उसका नाम है मस्का डोमेस्टिका। तो ये मस्का डोमेस्टिका आपको हाउस फ्लाई का नेम याद रहना चाहिए, ये एग्जाम ओरिएंटेड आपको डिस्क्रिप्शन है। तो अगर आप अपने घर की हाउस फ्लाई या घर की मक्खी को जो खाने पे भिनभिनाती रहती है, अगर उसका क्लासिफिकेशन करना चाहते हैं तो आपको कहना पड़ेगा Animalia, Arthropoda, Insecta, Diptera, Muscidae, Musca domestica. तो ये कुछ ऐसे एनिमल्स थे जिनका क्लासिफिकेशन एनसीईआरटी में दिया गया है और उनको डिटेल में कभी भी क्वेश्चन के फॉर्मेट में आपसे पूछा जा सकता है। तो अब आप इन सारी चीजों को ध्यान से रखना, समझ लेना। एनिमेलिया किंगडम में हमने dog, cat, lion, tiger, leopard, human और हाउस फ्लाई, इतने हमने, कितने हमने दो तीन पांच तो सात, सेवन एनिमल्स का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे डिस्क्राइब किया। इसके रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर मैंने यहाँ पे kingdom, division, class, order, family, genus और स्पीसीज इसमें फिर से क्लासिफाई करना चाहूं, लेकिन इस बार मैं किंगडम बदल देता हूं और वो किंगडम रख देता हूं यहां पे Plantae, P L A N T A E, Plantae. तो ये प्लांट का किंगडम है, इसमें कई सारे डिवीजन है, मैं कहूंगा पांच, पांच डिवीजन है, उनमें से एक डिवीजन मैंने लेता हूं एंजियोस्पर्म। जब आपने बच्चों प्लांट किंगडम नाम का चैप्टर पढ़ा है तो उसमें Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperm and angiosperm आपने पढ़ा है। उसमें से जो हमारा ये एंजियोस्पर्म है, उस एंजियोस्पर्मी डिवीजन को हम क्लासिफाई करने वाले हैं। तो एंजियोस्पर्म डिवीजन में कई सारे आते हैं भैया क्लास, उसमें से हम कोई एक क्लास उठाकर रख लेते हैं ताकि हम एनसीईआरटी बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चंस कर सकें। तो एंजियोस्पर्म को क्लास में कई सारे क्लासेस के, वैसे दो मेन क्लासेस के, कौन से, एक तो है डाइकॉट और एक है मोनोकॉट। लेकिन इसको डाइकॉट मोनोकॉट को लिखते हैं डाइकॉटिलीडनी, लीडनी। तो डाइकॉटिलीडनी, ऐसे ही मोनोकॉटिलीडनी, तो मोनोकॉटिलीडनी, ये दोनों क्लासेस हैं किसके, एंजियोस्पर्म के। अब इसमें क्लासेस है तो इसमें कई सारे ऑर्डर्स होंगे, उसमें से कोई एक ऑर्डर हम ले लेते हैं। तो इसमें से एक ऑर्डर हम लोग चूज करते हैं पॉलीमोनियल्स। तो पॉलीमोनियल्स, पॉलीमोनियल्स देखो डाय, जब भी हम देखो प्लांट किंगडम, अगर मैं कहता हूं कि किंगडम को ले लो, फिर उसको डिविजन्स में क्लासीफाई कर दो, फिर उसको क्लासेस में ले लो, फिर ऑर्डर्स में ले लो, फिर फैमिली में और फिर जीनस में और फिर स्पीसीज में, अगर आप इस तरीके से, इस तरीके से अगर प्लांट किंगडम को क्लासीफाई करना चाहते हो तो उसके लिए प्लांटी किंगडम को आप एंजियोस्पर्म में रखा। एंजियोस्पर्म में फिर हमने डाइकोटिलिडन एंड मोनोकोटिलिडन को सेपरेट किया और जो डाइकोटिलिडन है उसमें से एक ऑर्डर है हमारा पॉलीमोनियल्स। तो पॉलीमोनियल्स में दो फैमिलीज को यहाँ पे कंसीडर किया गया एनसीईआरटी में ध्यान रखने के लिए, तो सोलेनेसी एंड कन्वोल्वुलेसी। तो सोलेनेसी फैमिली या कन्वोल्वुलेसी फैमिली को पॉलीमोनियल्स ऑर्डर में रखा गया है। अब जब हम मोनोकॉटिलिडन की बात करते हैं तो इसमें भी मोनोकॉटिलिडन जो इसका क्लास है ना, इसका मोनोकॉटिलिडन जो क्लास है उसमें कई सारे ऑर्डर्स रहे होंगे, उसमें से एक ऑर्डर का नाम है पोएल्स। अब जो ये पोएल्स ऑर्डर है उसमें कई सारी फैमिलीज रही होंगी, उसमें से एक फैमिली का नाम है पोएसी। ठीक है, अब इस तरीके से हम सोलेनेसी, पोएसी और यहाँ पे जो डाइकोटिलिडन फैमिली है उसमें एक और ऑर्डर है, उस दूसरे ऑर्डर को हम यहाँ पे देखेंगे, उसका नाम है सेपिंडेल्स। सेपिंडेल्स। और अगर इस सेपिंडेल्स ऑर्डर को हम क्लासीफाई करेंगे तो इसके कई सारे फैमिलीज आएंगे, उनमें से एक फैमिली हमारे एनसीईआरटी में है जिसका नाम है एनाकार्डिएसी। एनाकार्डिएसी। तो एनाकार्डिएसी में जो जीनस होगा, जैसे सोलेनेसी में क्या जीनस होगा, तो सोलेनेसी में जो हमारा जीनस आएगा उसका नाम है सोलेनम। एक है पेट्यूनिया और एक है पेट्यूनिया, एक है सोलेनम और एक है दतूरा। तो जो ये तीन जीनस हैं, पेट्यूनिया, सोलेनम और दतूरा, ये तीनों के तीनों जीनस सोलेनेसी फैमिली में आते हैं और सोलेनेसी के इक्विवेलेंट कॉन्वोल्वुलेसी, ये दोनों फैमिली पॉलीमोनियल्स ऑर्डर में आते हैं। अब जो पेट्यूनिया है उसमें कई सारे स्पीसीज हैं, सोलेनम में कई सारे हैं, तो सोलेनम और दतूरा में भी कई सारे हैं। जब हम यहाँ पे सोलेनम वाली बात करेंगे, सोलेनम वाली फैमिली को यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे तो देखो सोलेनम जीनस जो है उसमें एक का नाम है ट्यूबेरोसम, ट्यूबेरोसम, तो इसको आप पोटैटो कहते हो, सोलेनम ट्यूबरेसम, तो यहाँ पे पोटैटो कहते हो। यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ कि इससे आपको तो ये, ये समझ में आ गया कि सोलेनेसी फैमिली में आपके पिट्यूनिया, सोलेनम और दतूरा ये तीन जीनस आते हैं। अब यहाँ पे आप ये देख लो कि यहाँ पे जो सोलेनम है तो ये जीनस है और इसको किस में क्लासीफाई करना है, स्पीसीज में क्लासीफाई करना है ना। तो अब अगर हम यहाँ पे देखें तो सोलेनम है, इसमें कई सारे इसके स्पीसीज आएंगे। एक का नाम है ट्यूबेरोसम, इसमें ट्यूबर्स बनते हैं और इसको पोटैटो कहते हैं हम लोग, पोटैटो। दूसरे का नाम है लाइकोपार्सिकम, तो लाइकोपार्सिकम को हम बोलते हैं टोमेटो।
फिर एक हमारा सोलेनम जीनस में ही दूसरा भी है जिसका नाम है नाइग्रम। ये एक स्पीसीज है नाइग्रम, जिसको हम कहते हैं मकोई। एक प्लांट होता है मकोई। तो पोटैटो, टोमेटो एंड मकोई ये हमारे सोलेनम, नाइग्रम, लाइकोपार्सिकम, ट्यूबरेसम ये हमारे सोलेनेसी फैमिली के मेंबर्स हैं। फिर हमने अभी अगर हम पीछे देखते तो यहाँ पे एक और जीनस है हमारा, ऑर्डर है, सॉरी एक ऑर्डर है सैपिनडेल्स। तो सैपिनडेल्स में एनाकार्डिएसी, एनाकार्डिएसी फैमिली को देख लेते हैं। तो एनाकार्डिएसी फैमिली अगर हम यहाँ पे देखें, जो सोलेनम था उसी तरीके से एक हमारे सामने जो एनाकार्डिएसी फैमिली है, जैसे मैं अगर कहूँ एनाकार्डिएसी, तो एनाकार्डिएसी फैमिली में कई सारे आपके जीनस होंगे, उसमें से एक जीनस का नाम है मैंगीफेरा। और मैंगीफेरा में जो कई सारे स्पीसीज होने से बनते हैं उसमें से एक स्पीसीज का नाम है इंडिका। और जो ये मैंगीफेरा इंडिका है इसी का नाम है मैंगो। जिस तरीके से पोटैटो का एग्जाम में पूछ सकता है, एनसीईआरटी में है तो पूछ सकता है, टोमेटो का भी पूछ सकता है, मकोई का भी पूछ सकता है, इंडिका मतलब मैंगो का भी पूछ सकता है। तो ये क्लासिफिकेशन आपको आना चाहिए। फिर हम पीछे देखते हैं कि यहाँ जो मोनोकॉटिलिडन फैमिली थी जिसमें पोएल्स ऑर्डर था, उसमें हमने कौन सी family, Poaceae, P O A C E A E, तो पोएसी फैमिली है ये। और इस पोएसी फैमिली में कई सारे जीनस होंगे, तो उसमें से कोई एक जीनस ले लेते हैं जैसे कि ट्राइटिकम, ट्राइटिकम। तो ट्राइटिकम जो है उसमें से कई सारे स्पीसीज है, उसमें से एक स्पीसीज का नाम है एस्टिवम, उसमें से एक स्पीसीज का नाम है एस्टिवम। और जो ट्राइटिकम एस्टिवम है इसी का नाम है वीट, गेहूं जिसको बोलते हैं वीट। तो अब अगर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर आपका जो सोलेनम है वो तो तीन स्पीसीज के साथ जाएगा, एनाकार्डिएसी, मैंगीफेरा इंडिका के साथ जाएगा जीनस और स्पीसीज में। सोलेनम जो है जीनस है, ये फैमिली है और इसका एक जो जीनस होगा ये मैंगीफेरा। तो मैंगीफेरा जीनस है, ध्यान रखने की बात है, ये जीनस है और ये स्पीसीज है। तो यही ऑर्डर हो गया क्लासिफिकेशन का। इस तरीके से हम प्लांट्स का भी क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। एक क्वेश्चन करते हैं जिसे एग्जाम में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन देखो, मैंने कहा living world में एक ही क्वेश्चन बनता है, लेकिन उसमें से अगर हम यहाँ पे किंगडम लिखते हैं, फिर इसको डिवीजन या फाइलम में, फिर इसको क्लास में, फिर ऑर्डर में, फिर फैमिलीज में, फिर जीनस में और फिर स्पीसीज में। अगर इस ऑर्डर में रखते हैं तो किस ऑर्डर में हम देखते हैं कि क्या होगा।
उसमें तीन टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। एक क्वेश्चन तो बनता है कि number of organism in hierarchy, hierarchy में नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म कहाँ ज्यादा होगा। एक क्वेश्चन बनता है कि number of common characteristics, similarities सबसे ज्यादा किस लेवल पे होंगी, स्पीसीज के लेवल पे सबसे ज्यादा सिमिलरिटीज होंगी और किंगडम के लेवल पे सबसे कम सिमिलरिटीज होंगी। सिमिलरिटीज का मतलब होता है कॉमन कैरेक्टर्स, सिमिलरिटीज का मतलब होता है कॉमन कैरेक्टर्स। तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म में कॉमन कैरेक्टर बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा कॉमन कैरेक्टर्स हैं, तो बहुत लोअर लेवल की कैटेगरी होगी, या तो स्पीसीज होगा या तो जीनस होगा। इसलिए हम इन क्वेश्चन को भी करेंगे। फिर एक क्वेश्चन है level of difficulty of classification. जैसे जैसे आप किसी भी कैटेगरी में किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करने जाते हो तो इस ऑर्डर में, इस असेंडिंग ऑर्डर में डिफिकल्टी कब ज्यादा आएगी, तो उस डिफिकल्टी के लेवल को भी क्वेश्चन के फॉर्मेट में कभी भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस फॉर्मेट को समझने के लिए यहाँ पे ध्यान से देखो कि अगर हम ये नॉर्मल तरीके से समझें यहाँ पे, तो सिंपली आप एक रूल बना लो। क्या रूल बनाना है कि अगर हम एक तरफ लिखते हैं किंगडम और एक तरफ लिख लेते हैं स्पीसीज, तो इस तरीके से अगर हम देखें स्पीसीज से किंगडम की तरफ जब हम ऑर्डर लगाते हैं तो ये कौन सा है, एसेंडिंग ऑर्डर है। ध्यान रखना, असेंडिंग ऑर्डर है किसका, कैरेक्टर असेंडिंग ऑर्डर से किसका, कैटेगरीज का असेंडिंग ऑर्डर कहां से है, स्पीसीज से जीनस की तरफ। अब मैं यहां से कुछ और भी चीजें लिखता हूं कि जैसे जैसे आप स्पीसीज से किंगडम की तरफ बढ़ोगे तो किस चीज का असेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा। अगर इससे इधर की बढ़ोगे तो ये क्या है, असेंडिंग ऑर्डर है, ये भी असेंडिंग ऑर्डर होगा, बट किसका होगा, असेंडिंग ऑर्डर मतलब कि इंक्रीजिंग। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग। अब ये ध्यान रखना, ascending order of number of organisms, ये चीजें बहुत जरूर नोट कर लेना कि अगर आप स्पीसीज से और टॉप मतलब किंगडम की तरफ मूव करोगे तो ये होगा increasing order of number of organisms. Number of organisms genus में कम होते हैं, उससे फैमिली में उससे ज्यादा होते हैं, ऑर्डर में उससे भी ज्यादा होते हैं, डिवीजन या क्लास में उससे भी ज्यादा होते हैं और किंगडम में सबसे ज्यादा होते हैं। तो इसीलिए हमको यहाँ पे देखने को मिला कि नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स, मतलब ये वाला क्वेश्चन तो हमारा सॉल्व हो गया कि ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो गया कि भाई नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म हायरार्की में स्पीसीज से किंगडम की तरफ बढ़ने पे क्या होंगे, बढ़ेंगे, नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म इधर बढ़ रहे हैं। अच्छा बताओ, नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म जब इधर बढ़ रहे हैं और कॉमन कैरेक्टर्स क्या होंगे, तो जब भी हम स्पीसीज से किंगडम की तरफ जाएंगे तो कॉमन कैरेक्टर्स कम होते चले जाएंगे, तो इसको क्या बोलेंगे, डिसेंडिंग ऑर्डर। डिसेंडिंग का मतलब हो गया डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग क्या होगा, decreasing numbers of common characters. तो कॉमन कैरेक्टर्स क्या होते चले जाएंगे, कम होते चले जाएंगे। तो कॉमन कैरेक्टर्स जो होंगे वो कम होते चले जाएंगे, किधर, स्पीसीज से लेके किंगडम की तरफ। और अगर आप इसका उल्टा कंडीशन कर दोगे तो क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर बढ़ते चले जाएंगे, मतलब किंगडम से स्पीसीज की तरफ जाने के लिए। इसलिए यहाँ पे एक और पॉइंट ध्यान रखना कि अगर इसका उल्टा कर दोगे तो कॉन्सेप्ट उल्टा हो जाएगा ना, ये बात ध्यान रखने की है। तो इसका मतलब ये दूसरा क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हो गया, और वो ये सॉल्व हो गया कि नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर्स किस तरीके से होंगे। तो नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर्स अगर आप किंगडम से स्पीसीज की तरफ जाओगे तो नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर क्या होंगे, इंक्रीज करेंगे। नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। ये आइडिया आपको आ गया, इससे क्वेश्चन सॉल्व होता है। फिर एक और ऑर्डर है, हमने कहा था डिफिकल्टी कैसे बढ़ेगी, क्लासिफिकेशन की डिफिकल्टी कैसे बढ़ेगी। ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसका मतलब है level of difficulty in classification. Classification में डिफिकल्टी कैसे बढ़ेगी, तो डिफिकल्टी तब बढ़ेगी जब आप इस ऑर्डर में ही देखो, यहां से असेंडिंग ऑर्डर था तो इसी ऑर्डर में मैं एक एरो लगा देता हूं और इसको लिख देता हूं असेंडिंग या इंक्रीजिंग। इंक्रीजिंग क्या है, डिफिकल्टी ऑफ क्लासिफिकेशन। तो अगर आप क्लासिफिकेशन की डिफिकल्टी देखना चाहते हो तो जैसे जैसे आप स्पीसीज से किंगडम की तरफ बढ़ोगे तो डिफिकल्टी बढ़ेगी, नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स भी बढ़ेंगे और कैटेगरीज भी बढ़ती चली जाएंगी। कैटेगरीज का भी असेंडिंग ऑर्डर है तो कैटेगरीज भी बढ़ती चली जाएंगी, लेकिन नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर कम होता चला जाएगा। नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर इन तीनों के एंटागोनिस्ट होता है। और ये क्वेश्चन, ये तीनों क्वेश्चन आपको, इसमें से कोई क्वेश्चन कभी भी आपको किसी फॉर्मेट में NEET में मिल सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत प्रोबेबल है। अब जैसे यहाँ पे टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज में से एक एक को एक्सप्लेन किया गया है, अब एक एक को एक्सप्लेन किया गया है। देखो यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन है ये मैंगो के लिए है। अब आप बताओ क्या मैंगो का क्लासिफिकेशन हमने किया नहीं था, अभी थोड़ी देर पहले किया है, मैंगो का क्लासिफिकेशन किया है ना। तो इसमें जीनस का नेम और स्पीसीज का नेम यहाँ पे लिखा हुआ है। मतलब आप इसको बाइनोमियल, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के तरीके से देख सकते हो। जैसे इसमें मैंगीफेरा इंडिका लिखा हुआ है। पोटैटो का नाम आपको याद है, सोलेनम ट्यूबरेसम, अभी थोड़ी देर पहले हमने क्या किया, उसका क्लासिफिकेशन किया। अब इसमें नाइट शेड नाम का एक प्लांट है, नहीं कॉमन नेम नाइट शेड, जिसको हम सोलेनम नाइग्रम कहते हैं, इसी को मैं मकोई कह रहा था, है ना, मकोई। तो ये ध्यान रखना, नाइट शेड जो मकोई या मकोई या नाइट शेड जो प्लांट है वो सोलेनम नाइग्रम, इसका भी क्लासिफिकेशन हमने पूरा कर लिया अभी थोड़ी देर पहले। जितनी भी चीजें, जैसे टोमेटो का आपने क्या किया, सोलेनम लाइकोपार्सिकम, हमने इसका भी क्लासिफिकेशन अभी थोड़ी देर पहले कर लिया है, किंगडम से लेकर लास्ट तक। ऐसे ही ब्रिंजल का देखो, ब्रिंजल का है सोलेनम, अब सोलेनम जीनस जो हमने पढ़ा है उसमें मेलोनजेना, मेलोनजेना ये ध्यान रखना। तो यहाँ पे अगर हमने यहाँ पे अभी जो यहाँ पे देखा कि सोलेनम, तो सोलेनम की एक स्पीसीज कौन सी हो सकती है, मेलोनजेना, और ये मेलोनजेना का नाम क्या है, ब्रिंजल। ब्रिंजल मतलब बैगन, बैगन याद रहेगा। तो अगर बैगन जिसकी सब्जी बनती है ब्रिंजल, तो वो मेलोनजेना है, सोलेनम मेलेंजेना उसको कहते हैं, और यही चीज यहाँ पे आपको देखने को मिल पा रही है। फिर ये इतने क्लासिफिकेशन बेटा एनिमल्स के हैं, जैसे मैंने बोला लायन को क्या बोलते हैं, पैंथेरा लियो, क्लासिफिकेशन कर लिया हमने थोड़ी देर पहले। पैंथेरा टाइग्रिस क्लासिफिकेशन कर लिया हमने थोड़ी देर पहले। पैंथेरा पार्डस और होमोसेपियंस, इनका भी क्लासिफिकेशन कर चुके हैं। तो जितनी भी कैटेगरीज अब आएंगी आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपने सबका क्लासिफिकेशन कर लिया है। बताना ये चाहता है कि स्पीसीज नाम की जो कैटेगरी है वो एक ऐसा ग्रुप है किसका, बहुत क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स का, जो इंटरब्रीड करते हैं, आपस में ही ब्रीडिंग करते हैं अपने ग्रुप में, और फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करते हैं। जैसे लायन अगर लायन से रिप्रोड्यूस करेगा तो फर्टाइल लायन प्रोड्यूस करेगा, लायन चाहे मेल हो या फीमेल हो वो लायन फर्टाइल होगा। लेकिन अगर लायन और टाइगर क्रॉस करेंगे तो लाइगर बनेगा, इनफर्टाइल होगा। तो इसलिए ये अलग-अलग स्पीसीज हो गई ना, ये लियो है, ये टाइग्रिस है, तो इसलिए टाइग्रिस और लियो आपस में रिप्रोड्यूस नहीं करते, नेचुरल तरीके से नहीं करते, आर्टिफिशियली रिप्रोड्यूस हम करा सकते हैं जरूरत के अकॉर्डिंग। फिर इसी तरीके से आप देखते हो यहां पर कि जीनस सोलेनम, अब इसमें बोला गया है कि टेक्सोनॉमिक कैटेगरी जीनस क्या है, तो genus is the aggregate of closely related species. जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि जो स्पीसीज काफी रिलेटेड होते हैं उनको किसी जीनस में रख देते हैं, ठीक है। जैसे सोलेनम में क्या है, पोटैटो आता है, टोमेटो आता है और ब्रिंजल आता है। Solanum tuberosum, Solanum lycopersicum, Solanum melongena, अभी भी क्लासिफिकेशन हमने किया थोड़ी देर पहले। तो जितने भी ये स्लाइड्स आपको अब नेक्स्ट आने वाले सब रिवीजन है, आप उसे ध्यान से देख लो। Panthera leo, Panthera pardus, Panthera tigris classification हमने किया थोड़ी देर पहले। हाउस फ्लाई जो फेलिस डोमेस्टिकस कैट, घर की बिल्ली, और फेलिस चास जिसको हम जंगली कैट कह सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी स्पीसीज हैं कैट की, डोमेस्टिकस है, चास है, फेलिस फेलिस है, ये सारी स्पीसीज हैं। तो ऐसे ही आप देख पाओगे। अब अगर हम देखें कि फैमिली क्या होती है कैटेगरी, तो family is a group of related genera या जीनस। जीनस देखो यहाँ पे देखो जीनस, जीनस का मतलब होता है वन जेनेरा, एक जेनेरा। और अगर मैं लिख दूं मैनी जीनस, कई सारे जीनस को अगर मैं लिख दूं तो क्या लिखेंगे, उसको जेनेरा बोलते हैं। वन जेनेरा मतलब जीनस और मैनी जीनस मतलब genera. Genera is plural, nothing else, कुछ नहीं, प्लूरल है बस। सोलेनेसी की अगर आप बात करते हो तो उसमें सोलेनम पिट्यूनिया, जिसे जीनस है, फैमिली है ना सोलेनेसी फैमिली, तो उसमें कितने जीनस आते हैं, एक सोलेनम, एक पिट्यूनिया, एक दतूरा। ये भी बात हमने थोड़ी देर पहले कर ली है। इसमें फेलिडी फैमिली है, उसमें पैंथेरा और फेलिस दो नाम के जीनस आते हैं, इसको भी डिस्कस किया अभी थोड़ी देर पहले। इस तरीके से जब भी आप देखोगे, देखिए पॉलीमोनियस में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की, इसमें कन्वलवुलेसी और सोलेनेसी फैमिली को रखा गया है। ऑर्डर है क्या अपने आप में, तो order is a assemblies of related families. Related families को किसमें रखा गया है, ऑर्डर में रखा गया है। अब बताओ जो ऑर्डर कार्निवोरा है, इसमें दो फैमिलीज फेलिडी और कैनेडी आती हैं, ये भी आपको क्लियर होगा। फिर हमने अभी डाइकोटिलीडन प्लांट्स में बात की थी, तो उसमें ऑर्डर पॉलीमोनियल्स और ऑर्डर सेपिंडेल्स, इनका भी डिस्क्रिप्शन कर लिया है हमने। सेपिंडेल्स में मैंगो आता है और पॉलीमोनियल्स में कन्वल्वुलेसी एंड सोलेनेसी नाम की फैमिलीज आती हैं। तो क्लास मेमेलिया जैसे कि इसमें प्राइमेटा और कार्निवोरा, इनकी भी बात कर ली है अभी थोड़ी देर पहले क्लासिफिकेशन किया, तो आप आराम से बता पाओगे। जैसे इसमें एंजियोस्पर्म में डाइकोटिलीडन क्लास और मोनोकोटिलीडन क्लास अभी देखा। फाइलम कॉर्डेटा में Amphibia, Reptilia, birds and mammals, ये क्लासेस बनाए गए हैं जो आपने चैप्टर नंबर चार में पढ़ा था। तो अगर मैं यहाँ पे एक एक को ध्यान से देखूं तो आप आसानी से यहाँ पे क्वेश्चन के फॉर्मेट में कर पाओगे। इसका एक असेंबलीज है क्वेश्चन यहाँ पे सामने, ये एक तरीके का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझने की जरूरत है। जैसे मैं बोलता हूँ एनिमिलिया, तो एनिमिलिया में कौन कौन सी चीजें आती हैं, तो आप कहोगे सर इसमें से सारे के सारे एनिमिलिया आती हैं। जैसे ये भी एनिमल है, इसमें ये भी एनिमल है, ये मक्खी एनिमल है, ये भी एनिमिलिया है, ये भी एनिमिलिया है, ये भी एनिमिलिया है, ये भी एनिमिलिया, सारे एनिमल्स हैं। तो ये एनिमिलिया किंगडम में तो सारे के सारे आ गए। मैं पूछता हूँ कॉर्डेट कौन है इसमें से, तो ये कॉर्डेट नहीं है, ये आर्थ्रोपोडा है, ये कॉर्डेट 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 है, ठीक है। फिर मैं कहता हूं कि भाई इसमें से मैमल्स कौन सा है, मैमेलिया कौन सा है, तो इसमें ये मैमल्स नहीं है, ये मैमल्स नहीं है, जैसे ये कॉर्डेटा नहीं था तो ये मैमल्स नहीं है, तो अब ये सारे के सारे मैमल्स हैं। मैमल्स का मतलब होता है जो मिल्क देता है अपने बच्चों को और उसके बॉडी पे हेयर्स होते हैं, ऐसा एनिमल मैमल कहलाता है। कार्निवोरा कौन कौन से हैं, देखो ये भी कार्निवोरा में नहीं आएगा, ये भी कार्निवोरा में नहीं आएगा और ये भी कार्निवोरा में नहीं आएगा, क्योंकि ह्यूमन आता है प्राइमेटा में, ऑर्डर इसका प्राइमेटा है। तो ऑर्डर कार्निवोरा किस किस के लिए लागू होगा, कार्निवोरा में कैनेडी फैमिली मतलब कि डॉग आता है, फेलिस मतलब कि कैट आती है, और पैंथेरा लियो, पैंथेरा टाइग्रिस, ये सब कार्निवोरा में आते हैं। फिर पूछता है कि फैमिली फेलिडी, इसमें क्या आएगा? तो फेलिडी फैमिली में कैनेडी फैमिली का मेंबर नहीं आएगा, उसका नाम है डॉग, और ये ह्यूमन होमिनिडी फैमिली का है, ये बर्ड और ये भी इंसेक्ट नहीं आने वाले इसमें, इसमें सिर्फ आएंगे फेलिडी में ये तीन मेंबर्स। फिर वापस से देखते हैं कि पैंथेरा जीनस में क्या-क्या आने वाला है। तो पैंथेरा जीनस में टाइग्रिस आएगा और लियो आएगा, बट ये फेलिस है, ये पैंथेरा में होती नहीं है, कैट जो होती है फेलिस में होती है। इस तरीके से ये ऑडियंस भी यहाँ से निकल जाने वाले हैं। सिमिलरली मैं यहाँ पर आप, आप समझ गए होंगे कि क्या कहना चाह रहा हूँ। हर बार हमें फाइनली यहाँ पे पूछ रहा है टाइग्रिस, तो ये लायन है बेटा, ये लियो होता है, टाइग्रिस नहीं होता है, तो ये हो गया सिर्फ अकेला टाइग्रिस। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन के फॉर्मेट को ध्यान से देखो तो आप किसी भी कैटेगरी, किसी भी क्लासिफिकेशन के किसी भी एनिमल को ठीक से पहचान सकते हो। इसी पे क्वेश्चंस आते हैं। जैसे इसमें ह्यूमन को लेके, हाउस फ्लाई को लेके, मैंगो को लेके और वीट को लेके क्लासिफिकेशन किया गया है, ऑलरेडी हमने किया है पीछे अभी, तो ये सारा वही है। फिर एक हमारा टॉपिक आता है जो इस बार NEET से हट गया है, जिसका नाम है टैक्सोनॉमिकल एड्स। टैक्सोनॉमिकल एड्स में ये नाइन टैक्सोनॉमिकल एड्स हैं, इसमें herbarium, botanical garden, zoological park, museum, key, flora, manual, monograph और कैटलॉग है। लेकिन ये हमारे सिलेबस से हट गया तो इसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो क्लेम हो जाएगा और बोनस आने वाला होगा, इसलिए ध्यान रखना है। टैक्सोनॉमिकल एड्स NEET से हटा हुआ है, इसके क्वेश्चंस को आप बिना प्रिपरेशन किए एग्जाम में जा सकते हो, क्योंकि इससे क्वेश्चन पहली बात तो आना नहीं है, और अगर आ भी गया तो बोनस जाएगा, इसलिए आगे बढ़ते हैं। और इसमें है बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, एक सिंपल सा टॉपिक है जिसको ध्यान से समझने की जरूरत है। बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन शुरू होता है मैक्रो बायो मॉलिक्यूल से। मैक्रोबायोमोलिक्यूल्स, मैक्रोबायोमोलिक्यूल्स एक लेवल है जिससे बायोलॉजी की शुरुआत होती है। आप ये समझ सकते हो ये कैसा केमिकल होता है जो बायोकेमिकल चीजें बनाता है या बायोकेमिकल रिएक्शंस परफॉर्म कर सकता है, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स एटसेट्रा। तो ये सारी की सारी चीजें मैक्रोबायोमोलिक्यूल्स से रिलेट करेंगी। इनसे बनता है सेल ऑर्गेनल्स। जितने भी सेल ऑर्गेनल्स हैं या स्ट्रक्चर्स, सेलुलर स्ट्रक्चर्स, जितनी भी मैं सेलुलर स्ट्रक्चर्स कहूंगा तो ये स्ट्रक्चर्स हो सकती हैं, सेल वाली स्ट्रक्चर्स हो सकती हैं, और इन सेल वाली स्ट्रक्चर से बनता है सेल, और फिर आगे आप सब जानते हो बनता है टिश्यू, और फिर आगे आप सब जानते हो बनता है ऑर्गन, फिर आगे सब आप जानते हो ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से फिर बनती है बॉडी। बॉडी को आप कह सकते हो इंडिविजुअल, या आप इसे कह सकते हो मेंबर, और मेंबर ऑफ पॉपुलेशन, आप इसे किसी पॉपुलेशन का मेंबर कह सकते हो, पॉपुलेशन ऑफ एनी स्पीसीज, मतलब वो किसी ना किसी स्पीसीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसलिए ध्यान रखना कि अब ये जो है बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है। ऐसा कह सकते हो the level of organisation by which biological system is produced, biological system जहां पे मिलता है। तो देखो अगर कोई इससे मैक्रोमोलिक्यूल से पहले क्या होंगे, कोई केमिकल होगा तो उसको केमिकल ऑर्गेनाइजेशन बोलेंगे। तो केमिकल ऑर्गेनाइजेशन के बाद बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन शुरू हो जाएगा और यहां पे बॉडी या इंडिविजुअल या मेंबर पे आके खत्म हो जाएगा। अब जो मेंबर होता है पॉपुलेशन बनाता है, फिर पॉपुलेशन से कम्युनिटीज बनती, कम्युनिटी से इकोसिस्टम बनता है, कई सारे इकोसिस्टम से बायोम बनता है और बायोम से बायोस्फीयर बनता है। इसका मतलब जो ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन से शुरू होता है वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन वो ऑर्गेनाइजेशन हम किसमें पढ़ते हैं, इकोलॉजी में पढ़ते हैं। उसको क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो बट हमारे सिलेबस में क्या है इस वाले चैप्टर में, इसमें सिर्फ बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है। तो आपको ध्यान रखना है कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कहां से शुरू होता है और कहां तक जाता है। तो शुरू होता है मैक्रो बायोमोलिक्यूल से और बॉडी तक जाता है। इसके आगे इकोलॉजी शुरू हो जाती है। इसमें यह पूछा जाता है, क्वेश्चन इसका एक ही आता है बेटा, जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है, एक ही क्वेश्चन इस पे बनता है और वो बनता है characteristics of biological organisation, characteristics of biological organisation at different level, at different level, different level पे पूछता है। अगर आप बताओ, इधर देख के बताओ, किस टिश्यू में सेल के कैरेक्टर्स होंगे क्या? बिल्कुल होंगे, क्योंकि अल्टीमेटली सेल्स टिश्यू में मिलते हैं। आप बताओ आपके घर में आपका कैरेक्टर होगा कि नहीं होगा? होगा, क्योंकि आप अपने घर के अंदर अपने कैरेक्टर लेके बैठे हुए हो। अगर मैं पूछूं आपके अंदर आपके घर के सारे कैरेक्टर होंगे क्या? नहीं होंगे, क्योंकि उसमें आप अपने पेरेंट्स के कैरेक्टर इंक्लूड नहीं कर पाओगे, आप सिर्फ अपने कैरेक्टर इंक्लूड कर पाओगे। जैसे एक देश के अंदर क्या एक इंसान होगा? हाँ एक होगा, लेकिन एक, एक इंसान के अंदर क्या पूरा देश मिल जाएगा? नहीं मिलेगा। तो एक इंसान के अंदर पूरा कंट्री नहीं हो सकता। सिमिलरली टिश्यू के अंदर सेल्स का कैरेक्टर होगा, बट सेल के अंदर टिश्यू का कैरेक्टर नहीं हो सकता है। इसलिए ध्यान रखने की बात है, लोअर लेवल पे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होगा उसका कैरेक्टर हायर लेवल पे मिल जाएगा, लेकिन हायर लेवल के किसी भी कैरेक्टर का कैरेक्टर लोअर लेवल पे नहीं मिलेगा। जैसे मैं कहूं एक पेड़ पे फल मिल जाएगा, मिल जाएगा, लेकिन फल के अंदर पेड़ मिल जाएगा क्या? नहीं मिलेगा। तो उसी तरीके से आप ये कह सकते हो कि यहां पर characteristics of biomolecules are found in cell organelles, but cell organelles मतलब इसके कैरेक्टर्स इसमें मिल जाएंगे, है ना, but characters of cell organelles are not found in biomolecules. ऐसे ही मान लो कि ऑर्गन सिस्टम्स के कैरेक्टर किसमें नहीं मिलेंगे, टिश्यूज में नहीं मिलेंगे, बट टिश्यू के कैरेक्टर किसमें मिल जाएंगे, ऑर्गन सिस्टम में मिल जाएंगे। जैसे मेरे हाथ को ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम आप कह सकते हो, इस हाथ में फिंगर्स हैं बट एक फिंगर में एक हैंड नहीं हो सकता। वैसे ही आप समझ सकते हो कि लोअर लेवल के कैरेक्टर्स जो होंगे हायर लेवल पे होंगे, बट हायर लेवल के कैरेक्टर्स लोअर लेवल पे नहीं होंगे। वही एक क्वेश्चन पूछता है कभी-कभी, एंड दैट इज इट। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन बन सकता है यहां से। And the end means to say this chapter end. ये चैप्टर एंड हुआ है, बायोलॉजी अभी बहुत कंटिन्यू है, बॉटनी अभी बहुत कंटिन्यू है। तो नेक्स्ट चैप्टर में आपके सामने आऊंगा बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन लेके। तब तक के लिए धन्यवाद, अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहो।